Pawan Singh को विनय बिहारी कहते हैं कि पवन अपनी गायकी भूल गए हैं। जो गायकी का गुण उनके अंदर है उसको पवन सिंह छोड़ चुके हैं, उसको एकदम भूल गए हैं। इसके बाद भोजपुरी की सिंगिंग क्वीन कही जाने वाली कल्पना का एक इंटरव्यू सामने आता है और वो भी सेम बात कहती हैं। वो कहती हैं कि मैं पवन सिंह से बेहद नाराज हूँ। वो तो ये भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहती हैं कि उनके, उनका पवन सिंह के साथ कोई गाना आ रहा है। वो कहती हैं कि पवन सिंह को सरस्वती से जो वरदान मिला है, जो गायकी का हुनर पवन सिंह के पास है, वो उसको बर्बाद कर रहे हैं। पवन सिंह से नाराजगी का आलम यह है कि पवन के रहते Kalpna Patwari नीलकमल सिंह की तारीफ करती हैं और नीलकमल के साथ उनका एक वीडियो भी सामने आता है जिसमें वो दोनों लोग एक पुराना गाना गा रहे होते हैं और कल्पना की ये शिकायत होती है कि पवन सिंह इतना अच्छा गायक होने के बाद भी अच्छे गाने नहीं गाते हैं। भोजपुरी लोक संगीत की जो अपनी विरासत है, वैसे भोजपुरी गाने नहीं गाते हैं। भोजपुरी में कुछ गजल जैसा ट्राई नहीं करते हैं क्योंकि उनको बस पैसा कमाना है, भोजपुरी के लिए कुछ नहीं करना है। लेकिन भले विनय बिहारी और कल्पना कुछ भी कह ले, पवन सिंह को इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता है। पवन सिंह को थोड़ी सी भी शर्म नहीं आती है कि वो गंदा गाना गा रहे हैं। पवन सिंह इतने बेशर्म हो चुके हैं कि वो इसी होली में महिलाओं को चोली पहना रहे थे और चोली का साइज नाप रहे थे। अभी उनका कुछ दिन पहले ही एक नया गाना आया है जिस गाने का नाम है ओढ़नी सरकत जाए। उसमें वो चोली का साइज नापते हैं और गाते हैं कि लइके में चीज तोहर लरकत जाए। पवन सिंह तमाम ऐसी बेशर्मी करते हैं क्योंकि उनको भोजपुरी से अब कोई मतलब नहीं है, उनको भोजपुरी की बदनामी से भी कोई फर्क नहीं पड़ता है और जो गुण उनको भगवान से मिला है, माँ सरस्वती से मिला है, उसका वो उपयोग भी नहीं कर रहे हैं। भोजपुरी के लिए अब वो कुछ अच्छा नहीं कर रहे हैं। बाकी पवन सिंह भोजपुरी को कैसे बदनाम कर रहे हैं और उनको देखकर भोजपुरी के उनसे छोटे कलाकार उनसे क्या सीख रहे हैं, ये हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ ही कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta Junction. पवन सिंह हमेशा खेसारी से लड़ते रहते हैं कि सबसे बड़े गायक कौन है, उनके जैसा गायक तो भोजपुरी में है ही नहीं। स्टेज पर खड़े होकर खेसारी के लिए वो गंदा गंदा इशारा करते हैं और एकदम से ललकारते हैं कि खेसारी कुछ भी गाएंगे वो सारा चीज पवन सिंह से ही शुरू होगा। खेसारी कुछ भी अलाप लेंगे, कहीं से भी अलाप लेंगे तो वो भी पवन सिंह का होगा, क्योंकि पवन सिंह को अपने गायकी पर बहुत घमंड है। वो कहते हैं कि सुर उन्हीं से शुरू होता है, कोई भी भोजपुरी में कुछ भी गाएगा वो सारा पवन सिंह की नकल करेगा। और उस पवन सिंह को जब कल्पना कहती हैं कि पवन सिंह सुनने लायक गाना नहीं गाते हैं, कल्पना जब उनके गायकी पर सवाल उठाती हैं, तब ये बात क्या पवन सिंह को नहीं सुनाई देती है? तब क्या पवन सिंह की टीम द्वारा कल्पना को जवाब नहीं देना चाहिए? पवन सिंह कल्पना के खिलाफ नहीं बोलेंगे और ना ही उनकी टीम की तरफ से एक शब्द भी कल्पना के लिए बोला जाएगा और ना ही पवन सिंह की टीम पवन सिंह का पक्ष लेते हुए कल्पना को कोई जवाब देगी, क्योंकि पवन सिंह और उनकी टीम को अच्छे से पता है कि कल्पना इनकी औकात से बाहर की चीज है। ये खेसारी के खिलाफ कुछ भी बोल देंगे, खेसारी को कुछ भी गाली दे देंगे, खेसारी के लिए गंदा इशारा कर देंगे, खेसारी को मन से ललकार देंगे, लेकिन कल्पना इतनी सक्षम है कि वो पवन सिंह को चैलेंज कर सकती हैं, पवन के गायकी के ऊपर बात कर सकती हैं, पवन के गायकी पर सवाल खड़ा कर सकती हैं।
Kalpna Patwari में इतनी क्षमता है कि अगर आमने सामने पवन और कल्पना को बैठा दिया जाए तो पवन को कल्पना बराबर का टक्कर दे सकती हैं, बल्कि गायकी में तो कह ले तो वो पवन से भी आगे निकल सकती हैं। इसलिए कल्पना के खिलाफ ये लोग एक शब्द नहीं बोलेंगे। कल्पना तो पवन सिंह के गायकी पर सवाल उठा देती हैं कि पवन सिंह ऑटो ट्यून लगाकर गाते हैं। ये चीज सुनकर पवन सिंह को शर्म आनी चाहिए, क्योंकि कल्पना झूठ नहीं बोल रही हैं। ये सच्चाई है कि पवन सिंह ने नए नए गानों में भर भर के ऑटो ट्यून लगा रहता है और ये गायक के लिए कितनी शर्म की बात है, आपकी गायकी के ऊपर ये धब्बा है कि कोई सवाल उठा दे रहा है कि आप ऑटो ट्यून लगाकर गाते हैं और आप अब अच्छा नहीं गा रहे हैं। इसके बाद विनय बिहारी, जिन्होंने पवन सिंह को स्टार बना दिया, वो भी इन दिनों पवन सिंह से नाराज हैं। पवन सिंह के पुराने समय में जितने अच्छे गाने आए हैं, जिन गानों से पवन सिंह की पहचान बनी है, पवन सिंह को सैड सॉन्ग का स्टार के रूप में माना जाता है, उनको लव सॉन्ग के स्टार के रूप में माना, माना जाता है। ये सारी चीजें विनय बिहारी की देन है और विनय बिहारी के चलते ही पवन सिंह पर ये सब टैग लगा है। एक से बढ़कर एक हिट गाने, एक से बढ़कर एक लव और सैड सॉन्ग विनय बिहारी ने पवन सिंह को लिख कर दिया है, जिससे पवन सिंह का नाम हो गया है। लेकिन आज वही विनय बिहारी कहते हैं कि अब हम पवन सिंह का पक्ष नहीं ले सकते हैं, पवन सिंह के सपोर्ट में नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि हमको शर्म आती है कि हम किस मुंह से ये बताएंगे कि पवन सिंह भोजपुरी के सबसे अच्छे गायक हैं। आज पवन सिंह अपनी गायकी को भूल चुके हैं। वो चीज उनके गले के अंदर है, वो काम वो कर सकते हैं, वो बिल्कुल नहीं करते हैं, बल्कि वो खेसारी के जैसे खराब खराब गाने गाते हैं, ऑटो ट्यून लगाकर गाने गाते हैं और अपनी गरिमा को भूलकर स्टेज पर चढ़कर गंदा गंदा इशारा करते हैं। और ये सब देख करके पवन, पवन अपनी आवाज को, अपनी मर्यादा को बर्बाद कर रहे हैं, अपनी कलाकारी को वो भूल रहे हैं। बाकी पवन सिंह को समझना चाहिए कि उनके पास माँ सरस्वती का जो वरदान है वो हर किसी को नहीं मिलता। पवन सिंह जो काम कर सकते हैं वो भोजपुरी में दूसरा कोई कलाकार नहीं कर सकता। ऐसे में पवन को अपने गानों से ऐसा ऐसा एग्जाम्पल सेट करना चाहिए ताकि उनको देखकर भोजपुरी के दूसरे गायक भी भोजपुरी को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित हो, ना कि ऑटो ट्यून लगाकर गाना गाकर अपनी भाषा, अपनी इंडस्ट्री, अपने गाने को बदनाम करें। बाकी आपको क्या लगता है अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।